आख्री एक गंटे के ट्रेड की तरफ बढ़ते हुए और दिन के निश्ली पर ट्रेड करते हुए बाजार 17,000 के लेवल से आख में चली करते हुए बैंक 50 भी अब 49.500 के बेहत करीब पहुंचतावा दिख रहा है दाव फिटर्स में तेज गिरावट के आसार माहूल ठीक नह यह ज्यादा गुड इसले नहीं कि बाजा नीचे या इसले क्योंकि यह स्टीट का आया है कुछ भी अच्छा नहीं मूट खराब कर रहा है सुबह वो डेट में चुल फंड की ख़बर फिर दोपर में स्टीट की ख़बर फिर उपर से मतलब यह सारा कंफुजन उपर से ग् इस चार पांट परसेंट प्री ओपनिंग में नीचे वहां पर अमेरिका में तस्वीर थीक नहीं दिखरी बड़ी बाते हैं बता दूं आपको एस्टी को लेकर कंफुजन है इसने भी बाजार में थोड़ा गिरावट का काम किया है निफ्टी अब 75 रंख नीचे 17,000 के करी में की वज़े से मीचल फरंड के शेरों में तेज गिरावट होती दिखिए है मैटल कमजोर है रेल स्टेट कमजोर है छोटे मजले शेरों में भी नुकसान आपको देखिएगा सिफ डिफेंसिव आईटी और एफम सेजी हलके फिलके बड़त के साथ है और दाव फ्यूचर तो यह है आपके लिए पूरा का पूरा आक्शनी समय एक बार जड़ा बाजार पर आपका भी नजरिया लेना है थोड़ी वालिटिलिटी आइधिंक डाव फ्यूचर्स के भी गिरने से है जो हमारे डोमेस्टिक कॉंट्रिबूशन है वो थोड़ा ज्यादा है नो डाउट आपको लोंग पोशिशन पर स्ट्रिक स्टॉप लोस मेंटेन करना चाहिए जो भी आपको ठीक लिए और बैंक निफ्टी पर अपने स्टॉप लोस से 50 पूइंट उपर है लेकिन तस्वीर अच्छी नहीं दिख रही क्योंकि अमेरिका में भी प्री उपन में यूपन में बैस का शेयर 4-5% गटा है डर वहां पर भी यही कि वीकेंड पर कहीं कोई और ख़बर आजाए जिससे आपको यह लगें कि अमेरिका में मामला बिगड सकता है उपर से जो एस्टी के के कन्फूजन को लेकर ख़बर आ रही है एस्टी के बढ़ने के बाते वह बादर के मू थोड़े और नीचे जाने को हम तैयार हो सकते हैं कितने गटे नहीं गटे अलग बात है बट फिलाल खरीदारी करने से परहिज करना चाहिए थोड़ा रुखना चाहिए एक बार यह सारी बूरी ख़बरों को सेटल हों दे हैं एक ही मन में बनाले हमें सोमवार को लेना आज अगले डेड़ गंटे में भले 17 एक सो आजा है जो भी लेना है और बली 16 900 आजा है नहीं लेना है जो भी लेने के लिए थोड़ा से इंतजार करो इतनी सारी खबरों के बीच अब यह है कि सटी जिस से चेंज किया है अब वाके में सरकार बढ़ाना चाहती गटाना चाहती इंटेंशन तो साफ बढ़ाने का है लेकिन लेवल जो है वह गटाने के हैं तो उस पर क्लेरिफिक्शन शाम तक आपको आए गया रोजा 99 परसंट यह आएगा यह गलती से भाई 17 सु कर लिग दिया था 17 सो नहीं पांट जार तो पहले से ही है थोड़ा सा मेरे ख्याल से बे मुझे थोड़ा ग्लोबल माहूल थोड़ा बिगड़ता हुआ दिख रहा है एक बार यॉरोप दिखाईए और उस हिसार से मुझे रखता कि लेना थोड़ा सा भी रिस्की है नहीं लेना चीज़ नहीं लेना चीज़ जबकि रेंज 16,950, 17,050 की खरीदारी की रेंज है ले कुछ ना खाया उसे पचा ले और खाने निगलने की कोशिश ना करें कुछ ने करें कुछ ने करें ना ठीक है सर मतलब स्टॉप ज़रूर रखें अपनी लॉंग पोशिश यह सर 17,000 बस खत्रे में आ गया है वैसे एक बार के लिए 16,995 पर भी गया है निफ्टी आये खबर है रिटेले मिश्कु के लिए वो बंध हो जाएगा साथी कैबिनेट की CCA बैठक है शाम को साड़े छे बजे तो वहां पर भी नज़र रखें कल के दिन में वित्रमंतरी निर्मला सितरमन जी पब्लिक सेक्टर बांक्स के साथ एक मीट रीव्यू परफॉर्मेंस मीटिंग करने वाली हैं तो यहां पर फोकस रखना है साथी संडे को वुमिन्स प्रीमेर लिग का फाइनल होने वाला है ब्रेबिन स्टेडियम में यही नहीं आपको 27 मार्च वियर लोजिस्टिक्स पर ध्यान अखना है इसका बाइबाक बंध होगा साथी आपको 90 दिनों का लॉक इ के लिए यह बैठक बुलाए गई है तो देखना होगा कि इसको लेकर क्या फाइनल डिसिजिन आता है चलिए हैं इंपोर्टन ट्रिगर्स आपके लिए अर्मान बताएं आज की ख़बरे कौन सी हैं जी खबरों में सबसे पहले इमामी पर धियान रखीगा क्योंकि इनके श 24 में non-regulated sector में supply जो है वो 16% बढ़कर आई है IDBI Limited यहां पर coagencies के हवाले से खबर आती वह दिखिए जिसमें ED LIC mutual fund उनका वयन आतावा दिखा है IDBI mutual fund के साथ merger को एक हफते में सेभी से जो है मनजूरी संभव है LIC यह रॉटर्स के हवाले से खबर आती वह दिखिए कि कंपनी इसमाइन यहां पर PIMCORE के साथ इन्होंने गलोबल करार किया है RVNL यहां पर 1.8 रुपीज परती शेर का अंतरिम डिविडेंड का एलान किया है और कुछ ब्लॉक डिल्स हैं जिसमें campus active wear सबसे बड़ी जो से लगब 7.8% 2.4 करोड शेरS ITC 33 lakh और Zomato लगब 13 lakh शेरों के कई सोदे की गए तो यह है आपके लिए सारी की सारी खबरे आए सारे महमान भी हमारे साथ तेयार करते हैं उनका स्वागत तब बंसे जी कुनाल जी साथी सुमिज जी हिमाचु गुपता साब वागले साब और सिदात सिदानी भी हमारे साथ शो में जुड़ रहे हैं और शुर दिबांचु मार्केट्स के अंदर वीक्नेस है निफ्टी 17,000 का लेवल ब्रेक कर रहा है और देज लो के पास निफ्टी भी आ चुका है मेरे को लग रहा है कि और गिरावट बढ़ेगी तो मेरे रडार पे सेल स्टॉक की आ है स्टॉक का अभी बाव चल रहा है 65-64.90 स्ट स्टॉक का नाम है मदरसन मदरसन के अंदर सेलिंग प्रेशर है पिछले 15 दिनों में स्टॉक ने उपरी लवल से कंटिनियूजली दवाव दिखाया है दवाव दिखाने के बाद 4-5 दिनों तक साइडविस रेट किया है और आज वापस से यह सेलिंग प्रेशर दिखा रहा मदरसन के अंदर विक्वाली करके चलने का सला रहेगा जिसमें फैरा टागेट बनेगा 62 का दूसरा टागेट बनेगा 60 होबेगा 2-3 दिन का व्यू लेके काम करे 62-60 के टागेट मदरसन में देखती को मिल सकते है 6750 के स्टॉप लोस से विक्वाली करके चलने का सला रहेगा तो यह है आपके लिए सुमझ जी की तरफ से उनकी सुपर हिट कॉल इस बीच इंट्रडे में 17,000 के नीचे आए निफ्टी बट अनिल जी की तरफ से एक 2000 है तैयार आए जानते हैं अनिल जी को क्या आ रहा है पसंद बिगुल उनके लिए कल के 2000 49,550 यह है बैंक निफ्टी का स्पोर्ट लेवल स्पोर्ट लेवल के बात कर रहा हूं जी सर बैंक निफ्टी शॉट करने के राए है ठीक है और स्टॉप लोस गीट 49,800 का है आज का ही 49,667 का है अगर यहां से 1,500 पोइंट उपर और मिले 49,700 के आजपास तो वहां पर और तो आपकी एवरेज आजएगी 49,625 की स्टॉप लोस होगा आज के हाई के थोड़ा साउप पर 49,800 के नीचे के जो टार्गेट बनेंगे मैं सारे स्पोर्ट लेवल बता रहा हूं 39,375 49,375 39,200 49,200 39,150 39,150 49,150 और 49,150 यह चार टार्गेट है 49,375 और 49,250 और 49,150 यह चार टार्गेट के लिए और दूसरा तरीका पुट ओप्शिन खरीदने का है 49,400 का पुट ओप्शिन खरीदना है आपको 260,212 रुपे के आज-पास यहां पर स्टॉप लोस होगा आपका है 155 का टार्गेट जो बनेंगे 350, 450 और 600 अब मैं आपको समझा दूँ कि यह राय आपके लिए बैंक लिए पर शोर्ट करने की स्वाई है दो हज़सा है एक तो जो भी स्ट्ट के नियमों के बाते हो इसके बाद आपके लिए बाजार में इमिडिएटली अपसाइड आपकी कम हो जाती है आप एना उस नेगिटिव आप ख़बर आजाये कर जाये तो अगर आज ही आपको 1.500-200 पोइंट मिल जाये बैंक लिए तो आज ही एंज्योग कर लिए और अगर नहीं तो फिर अपन तीन बीस पे देखेंगे कि आज ही क्या करना है लेकिन एक बार थोड़ा और बाजार नीचे जाने को तयार हो रहा अब अधी तो टक्स करते हैं लागु पहली अपरिल स को तो भी एफन ऒार लाई जा जाता है यह रहा हैन सब्से खाटे किन लाए यह एविटान के वह सब्सक्रिक्ति के गर सब्सक्राहर और अगर आप चाहँए तो पूट आपस्छिन के सापी कर सकते हैं डेर सब्सक्ṣ vivir adesso और लगबख सभी banks में गिरावट आई है, बंधन bank जो हम सुबाब बात भी कर रहे थे, क्योंकि इनका mutual fund कारूबार भी है, IDFC का जो इनका कारूबार अक्वार किया था mutual fund का, तो debt mutual fund के जो बदलाव है, उससे बंधन bank को भी impact और banks भी आज गिरावट में, तो बंधन bank से ही करत हिमानची जी गुड़ाफिन सर एक बार बंधन bank देखें, अब तो 204 तक लोड़क चुका है, अब तो 204 तक लोड़क चुका है, पहला टार्गेट स्पॉट के हिसाफ से रहेगा लगबख 195 रूपे का, और अगर वो तूपता है, तो स्टॉक 190 रूपे तक भी जाने का पोटेंशल रखता है, तो स्टॉक का चार्ट सेटप वीक है, कोई भी उचाल अगर 207-208 तक मिलता है, तो बिगवाली करके चलेंगे, और एक बिगुल की गुजारी से हिए, हिटमैन हमानशु, बदा है हमानशु जी, बिगवाली करनी है, सिटी यूनियन बैंक के फ्यू सिटी यूनियन बैंक के फ्यूचर में बिगवाली करके चलने की सरा है, हमने देखा है तो अलरी एक डाउन टेंज में रहा है, एक लगतार लोगर आईज ब्रेकडाउन होता हुआ नजर आ रहा है, मुझे लगता है कि स्टॉक 120 के नीचे जाने का पोटेंशल रखता है, त आज वेल्थ क्रेशन का दिन है, तो सेटी साब रोज रोज बनाते हैं, वेल्थ क्रेशन ये के दिन वेल्थ नमरा ऐसा तो हो नहीं सकता, तो आज हम आपके लिए दो बढ़िया पिक्स के साथ एक बढ़िया वेल्थ क्रेशन पिक भी सेटी साब से लेने वाले पहले बीग जैसे आनिल जी आपने का एक लॉंटर्म वेल्ट क्रीशन पिक भी दूगा जैसे पहला शेड़ आध का जो पहला स्टॉक है स्टॉक का नाम है के रिसल यह पहले खिरिसल के नाम से ट्रेड होता है अभी नाम हो गया के रिसल का भी प्राइज चलता है 548 570 का टार्गेट है 535 का स्टॉप लॉस यह के रिसल ब्रांड की जो कौर्ज किछन सिंग बनाने वाली कंप्रिया जो की वन दो वर्स लाज़ेस्ट मनुफेक्टर है इसके लाओ और कही किछन अप्लाइंस बनाती है जैसे होब्स है कुक टॉप्स अवन दिश्वासर यह सब बनाती है फिर आई किया के साथ भी टाया पर जहां जिनके स्टोर्स में के प्रड़क्स अवेलेबल है दमदार फंडामेंटल था है ऑपरेटिंग प्रफिट मार्जिंस क्लोज तुटी परसेंट रिटर्न एक्विटी अरूं पच करिएटर पे सुनिल सिंगानिया जी के साथ बात करी थी तो उनका जो फंड है अबेकस फंड वो 6.15% स्टेक ओन करता है मतला वह भी बुलिश है इस स्टॉक पे फिर बजार के और एक दिगज निवेशक आसिस को चुले जी भी अरूं 3.74% स्टेक ओन करते हैं तो स्टॉक अच्छा लगता है करेंड लेवल्स पर अपने हाइज से अच्छा खासा करेक्टर रहा हुआ है 898 के हाइज थे तार्गेट है 570 शॉट्टर्म टागेट और 535 का स्टॉप रस ओके तो यह है आपके लिए केरिसल यहां पर यहां पर खरिदारी करने की राय शरी साब के तर अच्छा आपको कुछ शला देना चाहते हैं जी कुणाल जी अनि जी देखें बंसल जी ने तो यहां तक धंकी दे दी थी कि अगर ऐसे ही चला और केरिसल बन जाएगा एकरिसल तो फिर वो अपना नाम बदल कर राकेश से करेश रख लेंगे और आपका नाम अनिल से बदल कर नीला रख देंगे अनिल जी तो इस तरह नेम चेंज कर द होगा ना इस पेलिंग तो इंग्लीश में बदली ना अनि जी वही पुल्टा एक सबान है ने जी पुल्टा पुल्टा एक सबान है अनि जी ओके यह बहुत ही बड़िया लेकिन इस बीच एक ब्रेकिंग नियूज आती दिख रही है थोड़ी देर में STT वाले मामले पर व इस पर एक वज़ा भी हमें शायद मिल गई है हमारी टीम उस पर काम कर रही है जल्दी से जल्दी उसको लेकर आ रहे हैं बट पॉसिबली यह पता चल चुका है कंफर्म करके हम आपको बताएंगे कि यह जो कंफीजन हुआ है कि एस टीटी अभी 1700 रुपए है या 5000 वह वहां से आतावा दिखा है नहीं पहले कंफर्म होने के बाद बताएंगे आए तक तक सेटी साब बढाएं से आपका दूसरा शेर आपकी परसंद का आप बिल्कुल आने जिए जाथ का दूसरा शॉट्टम पिक है स्टॉप का नाम है पंजाब केमिकल्स जो अभी पांट सो अच्छो ने आट सो पिंचानवे आट सो पिंचानवे चैनवे के लेवल्स पे ट्रेड करता है तार्गेट इसका है नोसो पीस रुपए का सब्सक्राइब का यह भी एक दंदार कॉलिटी की कंपनी है कंपनी में ली एग्रो केमिकल्स स्पेशलिटी केमिकल्स क्रोप प्रोटेक्शन और फार्मा इंटर्मेटेट के लिए जानी जाती है और इनका एक साइजबल बड़ा करोबार है क्रेंस का अच्छी क्लाइंट लिस्ट है यूपल को कैटर करती है फिर आपके आपके आप लबरेटरी इस बाइची संक्यो जपान इंस यह सब इनके क्लाइंस है और मेजरली एक्सपोर्ट करती है यूरॉप यूसे चनाडा और लेटिन अमरिका बाकी एनली फॉनमेटल्स बहुत अ अच्छा है रिटर्न और एक्विटी क्लोस्ट टो थैटी सेवन परसेंट रिटर्न और कैपिल इंपलोई चालीस परसेंट और वेलिएशन के लियाद से भी बहुत ही सस्ता है 14 के मल्टिपल पे स्टॉक ट्रेट करता है चोटी साइज की कंप्टे गारे सो करोर का सिर्ट मा पर खरदारी करने की सला विट टागेट ऑफ 930 स्टॉप लॉस ऑफ 885 ओके पंजाब केमिकल्स 930 का टार्गेट 885 का स्टॉप लॉस क्यूंकि आज एक खास दिन है वेल्थ क्रेशन डे हम मना रहे हैं तो सेटी साब की तरफ से खास पिक भी लेनी एक वेल्थ क्रेशन पिक सेटी साब भी हमें देने वाले हैं सेटी साब फोन लाइन पर जोड़े रहे हैं सर बस कुछी देर में आ रहा हूँ आपकी खास वेल्थ क्रेशन पिक भी लेता हूँ आई उससे पहले एक बिगुल है हिमांशु जी के लिए हिट मैं हिमांशु बदाय सर यानि कि 543 का स्टॉप लगाना है और मेरा मानना है कि 525 और 520 रुपे तक की तार्गेट सेहाँ पर मंडे तक देखने को मिल सकते हैं जिंदर सीलन पावर में शॉट करके चलने की सला है यह है आपके लिए जे एस पेल पर शॉट करने की सला है वैसे तो पूरा मार्केट ही अब गिर रहा है तो आईए सही वक्त है लेने का अन्जल जी की मार्केट स्टाटिजी तो गिर रहे हैं फास्ट बैंक्स निफटी दोनों फिसल रहे हैं ग्लोबल मारकेट की बात करें डाव फूटर सौट नीचे है नाजएक फूटर भी सपाट हो गए है यॉरप में आज बड़ी परिशानी है सर यॉरप से आज सेलिंग जादा आई है यॉरप में यॉबियस 78% नीचे आई है यॉबियस में और यॉबियस तो खेर चलो क्रेडिट स्वीस की परशानी है डॉइश बैंक के जो सीडियस हैं वो आज स्पाइक मार रहे हैं तो वहाँ पर अब नए नेक्स कंटेजिन का डर आ रहा है तो यॉरप का सबसे बड़ा बैंक डॉइश बैंक अ आज लेना ही नहीं कुछ भी हो जाए लेना नहीं है लेना जो भी मंडे को लेंगे और जितने भी बैंक्स वगेरा में आपकी पोजिशन है उसको थोड़ा सा हलका कर लिजए एक बार वहाँ पर थोड़ा सावदान रही है वो थोड़ा रिस्की ज्यादा हो सकते हैं आपके को सुन लीजिए 16,900 बैतर अभी तक जो हमें लोईस क्लोजिंग मिली है इस फॉल में 16,900 की मिली है इसलिए बार बार में 16,950 का स्टॉपर्स आपको इंट्राडेर क्लोजिंग बैसिस पे लेता हूं तो 16,950 के नीचे क्लोज होना अच्छी बात नहीं क्योंकि जो वर्स सि क्लोजिंग मिली है तो 16,950 को क्लोजिंग बैसिस पे आपको होल्ड करना ज़रूरी है जो कि अभी जिस तरह से यूरॉप और अमेरिका के फ्यूचर तो जो दिखा रहे है वह आपको वह कमफर्ट दे नहीं रहे है जो आपको चाहिए पहली चीज और 17,000 जहापर हाइस पहली बार ऐसा हो रहा है कि लॉंग पोजिशन ज्यादा है शोर्ट कम में 17,000 के पुट पर एक करोड़ अटर लाग शेयर है 17,100 के कॉल पर एक करोड़ दो लाग शेयर ही है यानि कि आज पुट राइटर टेजी करने वाला ट्रेडर फसा है आज सेम सिचुशन बैंक रिफ्टी में भी दिख रही है 49,500 के नीचे आप ट्रेड कर रहे है 49,500 के पुट पर 51,000,000 शेयर है उपर से गंटे बर में विट्व में लेकी तरह से सफ़ाई आनी है सफ़ाई में क्या आएगा यही कहेंगे लगाना है हमें हमने गलती से बराबर नहीं लिखी पांच जार के उपर लगे लगे लिए तो अच्छा कुछ आने जैसी बहुत संभावना अभी दिख नहीं रही इसलिए थोड़ा से अपनी position को minimum रखें तेजी की position को especially और आप discipline के साथ रहें वो ज्यादा बढ़िया है तो closing basis पे और intraday basis पे 16.950 आपका stop loss है और bank nifty पर 49.350 stop loss है अगर इसके नीचे आप trade करते हैं या इसके नीचे बंद होते है तो thank you कर लिजिए मूर कब बदलना है आपको 17.150 के उपर निफ्टी वापस निकले तो बदलना है जो 500.00 उपर है दूर दिखता है और अगर 49.800 जो कि यहां से करीबन-करीबन 300.00 उपर है उसके उपर निकले तो मूर बदलना है तो 300.00 उपर इतनी अफसाइड है और नीचे के लिए भी वैसे रिस्क देखा जाए तो 500.00 निफ्टी में नीचे है और बैंक निफ्टी में भी 49.050 तक जानी की 400.00 नीचे है तो करीबन-करीबन 400.00 चार्साड़े 400.00 के रिस्क नीचे की बनती है और अफसाइड उपर 300.00 बैंक निफ्टी में 500.00 के नीचे की रिस्क है और 500.00 के अफसाइड है यह डेटा आपको साफ दिखा रहा है बिल्कुल मैं सवाल वही पूछने वाला था कि अब जो हमारे 800-850 के सपोर्ट से अब तो फारिंग लाइन में आ गये मतलब एक पर 17,100-150 पर दूर दिख रहे थ होना तो उस समय सेंसिबल बात एक ही है कि जितने आप हलके रहेंगे किसी भी तरफ पोजिशन में वह बढ़िया है हलके रहना ज्यादा ज़रूरी ताकि आप अपने आपको मैनेज कर पाएं बस होते ही है आए और एक और यह कि इनके जो स्वाप्स जो आप भी बता रहे है बहुत तेजी से बढ़े हैं 162-175 बिप्स आया है यानि कि बड़े बेंक के डिफॉल्ट होने की संभावन है जो स्वाप्स में ट्रेड होती है वो बढ़ रहे है इसका मतलब आप यह समझे हो रहा है नहीं हो रहा है एक अलग चीज़ों है वो यह डेट का रेडेंशन भी कर रहा है सर यह बहीं खबर आये 1.5 बिलियों दॉल डॉलर के कुछ डेट जो दोजर अठाइस में ड्यू है उसका कुछ रेडेंशन किया जा रहा है यह टिर 2 बॉण्ड है जिसका रिडेंशन किया जा रहा है तो वो भी समझने की कोशिश क कर रहे हैं कि क्या उसकी वज़े से इंपक्ट है कुछ है एक लॉसूट भी था जो इन्होंने सेटल किया है 1.6 लाइन पर इसलिए बनाके रख़ा है कि सेटी साब को जाये ना जहां भी जाये पहले वेल्थ हमें बनाने का फोर्मूला दे कर जाए बिगुल सेटी साब बताएं सर बिलकुल अनेल जी सबसे पहले तो आज का जो दिन है Wealth Creation Day, Happy Wealth Creation Day to all of us और बाकी अनेल जी पिछले 5-7 दिनों में आपने जितने Interviews किये उससे knowledge में बहुत इजाफा हुआ बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत अच्छे बहुत अच्छे लोगों से आपके इंटर्विव लिए साथ, बहुत बढ़िया साथ दन्यवाद, आपको पसंद आया पास-पास ट्रेज कर रहा है, एक जबर्दास कंपनिया है, दो हजार तीन से कारेरत है, गौर्मेंट ओंस कंपनिया जो की मेंली रेल इंफर्ट्र प्रोजेक्स एक्जिक्यूट करती है, जैसे की नई लाइन्स बिचाना, गौज कनवर्जिन करना, रेल्वे का इलेक्रिफ सब्सक्राइब करती है, जैसे की जबर्दास और भूक है, पिचतर हजार करोड से ज्यादा की और भूक है, प्राइवेट सेक्टर के लिए भी काम करती है, टाटा स्टील इनकी वन अव दे क्लाइन्स है, एक्सपोर्ट भी करती है, इंटरनेशनल ओर्डर इंके पास, और ह सब्सक्राइब के लिए इनको ओर्डर मिला है, या एलवन बिडर है और मेंटिन्स कॉंट्रेक्ट भी दिया साथ में 30 साल के लिए, तो वो भी बड़ा पॉजिटिव है, और यह सब होने के बावजूद वेलिएशन के लिए आज से बहुत ही सस्ता है, नो के मल्टिपल पर के लिए स्टॉक ट्रेड करता है, डिविडेन यील्ड है 3% की, तो खुने को बहुत कुछ है नहीं, रिसेंट हाइज से 84 के, वहां से ये बजार की गिरावट में करेक्ट होके, चौसट पैसे रुपे के लिए स्टॉक ट्रेड करता है, मुझे लगता है यहां पर इसको खर तन और मन से मैं आपके साथ हूँ, क्योंकि आपको पता इन दोनों से ही मैं रेल्वे स्टॉक से बहुत बुलिश हूँ, और मैं सोच भी रहा था, कि कौन सा रेल्वे स्टॉक का चुना जा सकता है, क्योंकि अगले 2-3 साल के लिए इस थीम पे मैं बहुत पोजिटिव लेकिन सेटे सामने एकदम से स्टॉक चुना है और आर वी एनल बिल्कुल एक स्टॉक हो सकता है, जो आप आने वाले समय में अपने पोर्फुल में इसके लिए आर वी एनल जहां पर खरनी खरेदारी है, बाइदे वेल्थ क्रेशन पिक्स की बात निकली है, तो एक और खा है वेल्थ क्रेशन पिक के तौर पर. इसके जरी एंडेव जो की फास्ट ग्रोइंग सेडमेंट है, यहां पे भी इनका अच्छा खासा बिजनस बनने की संभावना है, पर्फॉलन्स आने वाले दिनों में सिग्निफिकेंट्ली इंप्रूव करने की संभावना है, यह सब नजब में रखते वे निवेशब को य सिद्दार जी है, क्या बात करें, नहीं नहीं, सिद्दार जी का है, मैंने तो देखा भी नहीं एक बिज़ा है, इसके बिज़ाएं, अरे वाह, बहुत बढ़ा स्वागत है सर आपका, तो वेल्थ क्रेशिन पिक तयार है या थोड़ा वक्त चाहिए, नहीं बिलकुल तयार बिलकुल भी तयार है, सिद्दार जी का स्वागत बिलकुल के साथ किया जाए, जी सिद्दार जी बढ़ाएं सर, वेल्थ क्रेशिन का दे है, और ये पूरा हफ्ता आपने जो मनाया है, वो बहत वेल्थ क्रेशिन हुआ है, जी बिजनस देखते हुए, आपकी कमेंटरी और साथ का नॉलेज लेते हुए, तो इसी के साथ ये जो स्टॉक होगा, ये भी बहुत अच्छा वेल्थ क्रेशिन स्टॉक हो सकता है, आने वाले समय में निवेश के प्रस्पेक्टिव से है, और हो है, प्रेस्टीज एस्टेट, रियालिटी की कम्पनी है, प्रेस्टीज एस करीब 80% revenue इनका residential से आता है, पिछले 5 सालों का CIGI growth अगर दिखा जाए, तो 27% से growth हुआ है, और sales आप उमीद लग सकते हैं, आने वाले समय में बंपर growth का, डबल डिजिट booking हो रही है, प्रेस्टीज एस्टेट की, तो आपको लंबे समय के लिए निवेश करना है, 490, 490 के target के लिए, ओके, प्रेस्टीज एस्टेट्स, 490 के target के लिए यहां पर आपको करनी है, खरिदारी सिदारी, सिदार जी एक बार जड़ा सोभा पर भी राए देने, आप, दो दिन पहले इनका disclosure आया था, IT department के कुछ सर्चेस चल रहे हैं, दो दिन में 16-17% स्टॉक गिरा था, स पर क्या करना है, सर? यहां आपके लिए, प्रेस्टीज एस्टेट्स जहां पर रखनी है, आपको नजर आक्शन में आ सकता है, यह counter super sit call, आई वागले साब के पास सलते हैं, उनलेते हैं, उनकी pick वागले कमेंडर, मता है वागले साब, गुड़ाफनून सर, गुड़ाफनून दिपांशो, गुड़ाफनून अनली जी, बेचना ही है, टाता पावर में एक breakdown आया है, फ्रेश breakdown आया है, पिछले 9 मेने का एक multiple bottoms break हुए, एक trend line support break हुआ है, अभी-अभी 195 के levels कूटे हैं, तो आप यहां पर बेचिए, एकाद रुपे selling range रखिए, 198 का stop loss होगा, 185 यहां से एक 10 रुपे का नीचे का मुझे लगता है, एक से दो दिनों में target आवाज ही है, और वहां पर भी शायद यह ना रुखे, उससे भी नीचे जा सकता है, 175, 178 तक भी positionally मेरा target होगा, लगभग 180 to 175, यह मेरा एक हप्टे का target होगा, तो यह है आपके लिए Tata power जहां पर रखनी है, आपको नसर, आए, यह stock action में बड़ा breakdown है, अशु जी, पहला stock, आज expiry alert में यही था, अभी भी आशु जी की तरफ से धन्यवाद स्विकार कर ले हो, दे ही रहे होंगे आपको, आज पहले ही Tata power आया था, सबका फेवरिट, नहां में Tata रहे गया, पावर निकल गया बस, बिल्कुल, जी, अच्छा, आगे आशु जी का message, वागले जी की जय हो, जय हो, और सदा वी जय हो, जी वागले साब, आगे है, आशु जी का, बिल्कु हो चुका है, बट दो बड़े चीजें, एक तो ब्रोकरिजिस के लिए, अब भी ये जो STT है, बड़े का options पर तो of clarity अवेटेड है, बट फूचर्स पर बढ़ रहा है, ये हमें पता चल गया है, और डेट फंड के लिए ये जो बड़ा impact आया है, इंडेक्सेशन benefit चले कि हम लोग जब foreign market को देखते आ रहे थे, इतने closely कौनसी बैंक का क्या चाल हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या खबरे आ रही है, रात को 12 वेल तक वेट कर रहे थे, फेड क्या बोलती है, तो हम तो बाहर की market ही देख रहे थे, अब गरेलू market में भी खबरे आने लगी, ये खब session का benefit ले लिया गया है, ये definitely AMC कमत्यों के लिए negative हो सकते है, especially जो AMC जिसके पास सबसे रहा debt fund, जैसे के HDFC, AMC, तो ये इस कमत्यों के लिए negative होगा पहली April से, तो मेरी नजरे तो हमेशा वर्ल मार्केट प्रेटी अपनी इनियन मार्केट में तो ये खबरे आने लगी, तो य सब्सक्राइब में मनतों के आग में और घी जादा जाला गया है, गी जितने तो पैसे ही नहीं बचे सर, kerosene, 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 kerosene डाला जा रहा है, आचा, वागल साब कुछ कह रहा चाहते थे जिसे सिदार जी ने अपनी मजबूत और टेज आवाज में दवा दिया, वागल काफी माच हो रहे है, कल भी रिलाइंस में मेरा व्यू बैश था, दो या तीन स्टॉक उन्होंने मुझे मेसेज भी भी भेजा, तो यह मैं कहना है चाहता था कि मतलग मैं भी उनके साथ हूँ, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ वही बेचिने अगर बेचना है, और यह मावल ऐसा है कि इतना गिरा अभी कितना और गिरेगा, ऐसा नहीं है, यह फ्रेश डाउन मुझ की शुरुवत है, वो कॉशन रहेगी, तो चलिए, चार्ट पर आ रहे हैं संकेत बेचने के और आज हमारा व्यू बहुत क्लिर है कि आज अभी कुछ लेना नहीं है, और धिरे धिरे लग रहा है कि इतना होना चीजिए हो, क्यों लग रहा है कि उतना होना चीए है, कम यह जादा के बीच में, कन्फूजन की वज़ए है एक वेबसाइट, और उस वेबसाइट पर पढ़ावा कुछ माल मसाला, जहां से यह पूरा फाइनेस बिल में जो आया है, पर फिनेस देपार्टमेंट है, तो इंकम डेक्स की वेबसाइट वह जादा रिफर करते होंगे, तो शायद किसी ने इंकम डेक्स की वेबसाइट पर जाके जो परसेंटेज निकाला, वह 0.017 ही दिख रहा है अभी भी, अभी भी अभी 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 का है, यह अभी आप ट पर अभी पुरानी रेट है, तो शायद यह वहां से पिक अप हुआ है और जो आज अमेंडमेंट में दिख रही है रेट वह यहां से पिक अप होके इस पे चेंजे उन्होंने लगा है, तो यहां पर शायद अपडेट नहीं हुआ, इसलिए यह एरर हो सकती है, एक अपर शायद नहीं है, तो आज यह एक चीज कहूंगा कि यहां पर जो आक्ता ना, जो फिनान्स अक्त 2004 तो वही सर्च कर रहे थे हम लोग, और वो सर्च करते-करते ही, इंकम टैक्स वाली भी एक लिंक खुल गई, उसमें जैसे ही खोला, तो 017% देख तो इंकम टैक्स की पकड़ के अगर आप ले रहे हैं, तो आप वो 017% ही मान के चल रहे हैं, कि अभी एक करोड पर 700 लगेगा, लेकिन 2017 में ये 1700 अलरी 5000 हो चुका था, जो कि शायद इंकम टैक्स की वेबसाइट पर, तो confusion की जड़ हमें पता आगे, यहां से अनूना है, तो हमारी गुजारिश सब्सक्राइब करने के लिए, क्लेरिफिकिशन आएगा भी, आए तो इंकम टैक्स की जो वेबसाइट उसे भी अपडेट करवागा, तो वहां से भी confusion दूर हो जाए, तो वो PDF फाइल है, 2016 की, कि जहां पर वो change कर रहे, substitute कर रहे, 0.05, लेकिन ये वेबसाइट पर अभी भी ये ही दिखा रहे, section 98, तो अभी आप returns फाइल करने जाएंगे, तो अगर आप rules पढ़ेंगे, तो आपको सबसे पहले ये ही दिखेगा, अफ्रेंट, अनल जी ये तो unique situation है, पहली बार एक तो इस तरह से amendment लाया जा रहा है, और पास किया जा रहा है, उसके बाद, mistake और वो भ पर भी आज फोकस है, और कुशल बताने के लिए तयार है कि क्यों आज आज आई-टी पर हम रख रहे हैं, नजर, हमारे बाजार में कुछ नहीं है, बट ग्लोबल मारकेट्स में आई-टी को लेकर कुछ डवेल्पेंट्स में है, कुशल बताएं क्या हुआ है, तो इसका इ इन्वेस्टर्स ने इसको थामसब दिया है, सबसे इंपोर्टन चीज़स में ये भी है कि इन्होंने एक अपडेट दिया था कि 19,000 इंप्लोईज ये अपने जो है, कट ओफ करते वे नजर आएंगे, तो कहीं न कहीं ये एक इन्वेस्टर्स के लिए, तो पॉस्टिव पर करते वे नजर आएंगे, तो इस वज़़े से इन्होंने आए और साथी EPS दोनों का ही आउटलुक कम कर दिया था, जिसके वज़े से कहीं न कहीं आगे चलकर एक्स्पेक्टेशन से ये बन रहे हैं, कि IT कंपनियों के भी जो आउटलुक है, वो कम होते वी नजर आएंगी, बट अभी numbers wise अच्छे आये थे, इसी वज़े से 77% की increase आपको एक्सेंचर में कल आती हुए देखी, आज भी हमारे बाज़ारों में IT अच्छा gap of opening के साथ यहां पर शुरुआत हुई थी, पर उसके बाद अगर आप देखें तो कहीं न कहीं, यहां पर गिरावट का ही mood आतावा नजर आया था, अब मैं numbers की बात कर लूँ, इसमें जो खराब अच्छी चीज़ है, उसमें record उचाई पर इन्टोने क्यूटू में अपनी नई bookings record की थी, बट इसमें एक और चीज़ कैवेट हो सकता है, कि जो पिछली तिमाय के deal है, वो यहां पर follow through हो के Q2 में उस हो रहा है, तो यह भी उन्होंने clear cut कहा है, तो जो बड़ी कंपनिया हो सकता है, कि उनको फाइदा हो, बट अगर broader picture ही खराब हो जाए, कि जो IT clients है, जाए वो छोटे हो, जाए बड़े हो, वो अगर अगर अपनी spending कट करते हैं, तो overall पूरे IT space पर impact आगे चल कर आपको आताव देख सकता है, तो यही देखना है कि जो आए और साथ ही जो EPS में guidance इन्होंने cut की है, आगे चल कर जो next month onwards IT हमारे यहाँ पर जो numbers आएंगे, उनकी commentary क्या रहती है, उनकी guidance क्या रहती है, अब उस पर सबसे बड़ा focus बनने वाला है, अब उस पर सबसे बड़ा focus बनने वाला है उससे इनकी cost savings होती भी दिखे, यानिकी cost cutting है, तो हो सकता है कि आगे चल कर थोड़ी से margins में improvement दिखे, बट आप आए देखे, अगर top line ही अच्छी नहीं रहेगी, तो आगे धीरे धीरे चल कर आपको जो bottom line है उसमें क्या मिलेगा, तो EPS और top line दोनों ही front पर FY23 के लिए guidance इन एक्सेंचर का फरक हमारे सिद्धार पड़ जाता है तो, one on on, हर बार होता है एक्सेंचर के, एक्सेंचर से हमारे IT industry का correlation बड़ा जबरदस से, जेरा एक बर राई ली जाए हमारे सिद्धार जी से, सिद्धार जी बड़ाई सार IT शेरों पर विचार आपके, बिल्कुल साही से मानता हूं कि आने वाले समय में यहां पर भी spending कट की जो कमजोर ही हम देख रहेते, पास्ट में पिछले दो-तीन क्वार्टर से, वह अब हिस्ट्री होगा, मैं मानता हूं आने वाले समय में अब IT शेर पूरा अच्छा कर सकते हैं, और इसी के साथ IT शेर पे बिगुल भी आई-टी शेर पे तो IT शेर से ही स्टॉक लेके आ रहा हूं और यह भारत की जो कमपनी है, जिसने सबसे बहतरीन guidance किया है, उसके उपर बात करेंगे और वो है Infosys, इंगियन कंटेक्स में जिस कमपनी ने सबसे बहतरीन guidance इंप्लूफ की हो, वो है Infosys, Infosys पे खरदारी की र आई कर सकते हैं, यह आपको 15 से 20 दिनों का एक short term target अपना है 1425 का, और अगर wealth creation week के हिसाब से target अपना है, तो 1725 भी आ सकता है, Infosys, क्योंकि तीसरे तिमाई के नतीजे दमदार, deal wins 3.3 billion dollar के, 20% का QQ, quarter on quarter growth देखा था, guidance जो इंप्लूफ की गई है Infosys द्वारा, वो इंडस्ट आई-टी इसमों में सबसे बहुतरिन परफॉर्म कर सकता है, short term as well as long term wealth creation के इसाफ से, ओके तो यह है आपके लिए Infosys पर इस वक्त राय खरिदारी करने के लिए आज से आती वी आईए, सिदार जी की तरस से, बिगुल कुनाल जी राकेश जी ले चाट कोन का, बताएं सर, अनिज नी वारी विक्वाली की राय है, टाटा स्कील के अंदर इसके अंदर एक breakdown देखने को मिला है, short term charts ने करा देखें तो negative crossover है, both on leading and leading indicators, बढ़े charts पर देखें तो 200-day moving average को इसने crack करा है, over to पुनल जी, अनिज ने देखें, clear breakdown आता हुआ chart पर नजर आ रहा है, और जिस तरह का chart structure है, stock आपको 100 रुपे के नीचे जाता हुआ नजर आएगा, तो इस तरह पर short करके चलने के हमारी राये है, सबसे पहले एक stop loss रखने 104 रुपे पर, 104 के stop loss से short करें, पहला target होगा 99 रुपे का 99 रुपे का 99 रुपे का 96, तो 99-96 के लक्षे के लिए Tata Steel में विक्वाली के रहा है, तो यह है आपके लिए Tata Steel, अभी JSPL पर हिमाजु जी के sell का रहा है और Tata Steel पर sell का रहा है राकेशी कुनाल जी की तरफ से, इस बीच बड़ा breakdown LNT में भी आपको आते हो दिख रहा है, यह stock पिछले कुछ मिनिट में आपको फिसलते हो दिखाए, इस पर रखेगा नजर, जी 500V की है, मुझे लगता है 5600 ब्रेक होगा, तो 5500 तक का इसका अगला target बंगता है, आपको थोड़ा से bounce back के लिए बेट करना है, क्योंकि यहां पर काफी गिरावट हो चुकी है, 5690-5700 यह सही level होगा, अगर आता है तो, और on the downside, 5500-5500-520 तक की downside में देख रहा हूँ है, बजाज finance जहां पर आपको रखनी है, बिल्कुल, तोड़ी सी गिरावट बढ़ती दिख रही है, बार के बाज़रों में, अब पोने 200 नीचे आ चुका है, डाव फिचर बहुत तेजी से गटा है, लगपस 180 अंकों का नुकसान आपको डाव में देखेगा, और योरोप के बाज़र आपके सामने लाता हूँ, योरोप के बाज़रों की गिरावट बढ़ती नज़र आ रही है, अब डेड़ डेड़ परसन से जादा योरोप के बाज़र कमजोर हो है, फुटसी डेड़ परसन निचे, कैक डेड़ परसन निचे, डेक्स डेड़ परसन निचे, तो इसलिए बार बार आपको कह रहा हूं थोड़ा सामधान रहे हैं नई पोशिशन बनाने के पहले बिलकुल थोड़ा सामधान रही है क्योंकि गिराओट थोड़ी सी घहराती भी नजर आ रहे हैं आपको इसक्त बाजार में, जो डॉइश बिंक का स्टोक है, अल्मॉस्ट लोवर सिर्किट पर यॉरॉप में अप्ट्रेड कर रहा है, करीबन करीबन आक्री मैंने जब देखा था, उन्हें 10% नीचे ट्रेड होता है, आपके सामने आरे प्राइस अगर देख पाएं, तो क्य बैंकिंग शेरों में, बैंक डिप्टी पर थोड़ी से सावधानी रखनी के आपको ज़रों है, क्योंकि ये जो संक्यत आरे हों तो थोड़े से परेशानी करने वाले है, तो थोड़ी यहां पर कमज़्ोरी के संक्यत और बढ़ रहे हैं, यॉरप के बाजारों से, ये साव कमजोर दिख रहा है साड़े 3% का कट इस चार्ट में भी अभी आ रहा है जरह इसको भी पुल-ब करें डीलेफ में कमजोरी भी बन रहा है एक बर इसके चार्ट पर भी चेक लिए बंसर जी देखें 305 पर डेलेफ डेज लो जी इपांशू, DLF के अंदर भी एक ब्रेकडाउन देखने को मिल रहा है कोल इंडिया में भी ब्रेकडाउन है पर DLF में नीचे की तरफ देखें तो 3.42 से लेकर 3.45 एक बड़ा सपोर्ट रहा है तो जिन्होंने दिलिवरी में भाई कर रखा है इन सपोर्ट के नीचे के सा साथ बने रहने की राया है और किसी ने अगर शॉट टम के लिया है तो निकल जाए तो यह है आपके लिए DLF जो फिसल रहा है शॉट टम में है तो आप गया एक्जिट कर सकते हैं आयो सोमी जी के लिए बहुल सुमित का सूपरेट बता है सर दिवांशु सेल कॉल गडार पर आ है स्टॉक का अभी भाव चल रहा है 173, 173.10 पैसा फ्यूचर्स के अंदर 173 का अभी भाव है स्टॉक का नाम है NTPC NTPC के अंदर भी सेलिंग प्रेशर है पिछले 3-4 दिनों में उपरी लेवल से हर रोज सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है NTPC में मैं को लग रहे है कि यहां से और नीचे के लेवल देखने को मिलेंगे एक दो दिनों के अंदर विक्वाली करें स्टॉक का जो उपर में रेशरेंस है 175 रुपया 25 पैसे का है 175.25 यह उपर में NTPC में स्टॉक लगाना है नीचे में जो लेवल देखने को मिल सकते हैं पहला टागेट बनेगा 170 का दूसरा टागेट बनेगा 167 का एक से दो दिनों या दो से तीन दिनों का अपने हिसाब से ना आपको कभी तेजी में परेशान करता है ना मंदी में फिर इससे क्यों बेच रहे हैं आप अमिजी ऐसा है कि अच्छी का सी तीजी दिखाई है और स्टॉक में प्रॉफिट बूगिंग देखने को मिल रही है तो जब अगर बेचने का मौका मिल रहा है तो सेल कॉल सभाविक है और बनता है मैंने को लगा 57 रुपे का गिरावट आएगा जो कि 5-7% का फॉल है तो उ महां मौके देख रहे हैं जहां पर चार्स कमज़र होना चुरू है जहां पर आपके लिए रिस्क रिवार्ड रिश्य थोड़े फेवरे बोल जाए यह राहा है आपके लिए एंटीपी सीवी गिरने के लिए तयार हो रहा है आए कुछल से बात करते हैं कुछ और और वह है कॉमेंटरी भी निकल कर आ रही है मैनेजमेंट की तरफ से जिसमें सबसे पहला तो यह है दीप की यहां पर जो मौझुदा मांग है वो बहुत मजबूत मानकर चल रहे हैं और जिस तरह से चौते तमाई है वहां पर भी एक्सपेक्टेशन्स यही है कि जो डिमांड है यह रहने वाली है यही नहीं नियर टम आउटलुक के साथ साथ इन्होंने आगे के लिए याने की FI 23 के मकाबले FI 24 में 8.5 करोर पैसेंजर्स FI 23 में एक्सपेक्ट कर रहे हैं और FI 24 में 10 करोर पैसेंजर्स को यहां पर आपको यात्रा करवाने का इनका लक्ष है यही नहीं FI FI 23 में जहां पर 306 इनकी फ्लीट साइज थी उसके मकाबले FI 24 में लगबग 350 फ्लीट का करने का इनका टागेट है और 2030 तक तक जो मौझज़ा फ्लीट साइज है 306 की उसको अल्मुस्ट डबल यह करने वाले हैं तो क्लियर कट केपैसिटी एक्सपैंशन मार्केट लीडर क की तरफ से अगर होता है तो काफी सारे ब्रोकरेज हाउस इसी वज़े से शायद बुलेश हो रहे हैं कि जो मार्केट लीडर्शिप है कंपनी की वो मेंटेन रह सकती है यही नहीं आप देखें FI 24 तक 10 से 15 नए डिस्टिनेशन भी यह जोड़ते वे नज़र आएंगे तो नए रूट्स भी आएंगे नए केपैसिटी एडिशन हो रही हैं मार्केट शेर लीडर है तो यह तीन इनके फाक्टर जो है फेवर में प्ले करते वे दिख रहे हैं और अंतरास्टिय सेग्मेंट में भी अब ग्रोध बढ़ाने पर फोकस बढ़ रहा है कंपनी का यही नह चलकर ब्रोकेज होजेस भी इन पर बुलिश हो रहे हैं जिसमें सबसे पहला आप देखें मेक्वेरे ने यहां पर इनिशेट आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है और जो लक्ष है वो सिग्निफिकेंटली बढ़ाए हैं साथी मॉगन स्टैनले का भी आपको ध्यान रख हार है दो दिन पहले तो आप सोला सो का टार्गेट लिखे आए थे इस पर मैं तो बुल था अच्छा आप बुलते हैं ओ वो कौन था जो बैर था कहां गुसा है यह यह लिए सब के दिन आते हैं सब के दिन आते हैं अच्छा अनल जी एक बात आप से समझनी थी सर जो आप जब डिसकस करें थे कमडेशा साब और भाहिती साब के साथ और बाशु जी भी थे सब्सक्राइब करें आजाना चाहिए कि options पर क्या हुआ है बट commodity transaction track CTT इसको लेकर भी थोड़े सवाल उठ रहे हैं इस समय कि क्या यहां पर भी बदलाव हो सकता है अभी तक वो पता नहीं चला है बट इन केस यह लिंक्ट हो शायद ओवर लेक हो गया जैसे हमने यह देखा options वाला तो क्या वहां पर भी बड़ा impact आ सकता है याद दिला रहे हो लेकिन नहीं पहली चीज़तों यह है कि भाई जो भी explanation आएगा उसमें कुछ अच्छा तो बोलने वाले यह तो किसी के सपने में भी नहीं होगा कि भाई STT 5000 रुपए जो लग रहा है वो 2100 हो जाएगा समझ गहाई जाएगा जाएगा कि दिखे है calculation गड़वर होगी ध्यान नहीं रहा 5000 की जगए 5000 था मेला गया था तो हम बढ़ाएंगे तो सही अब गलती से discussion करकर के लोगों यह समझ में आगया कि m6 का भी उन्हें पता चल गया वही जनली अब जितनी STT आपकी लगए एक्विटी में उतना ही CTT यहनि कि Commodity Transaction Tax आपका वहां भी लग रहा है कोई ऐसी वज़य है नहीं कि MCX या Commodity Market को रहत दे तो मतलब उनके लिए तो मतलब Clarical Error करना डबल फायदे बंद हो जाएगा एक तो यह और दूसरा अब हमें पता चलिए हम CTT भूल गए कोई बढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है जो बचे वही ठीक है लेकिन जो पिछले समय का जो ट्रेंड है वह क्लियर कट है पिछली बार जब कोई बड़ी बात नहीं के वह दो कर देशा तो आई थिंक यह रिस्क तो है यह दीब तो मैं यह कौँगा कि में जब तक क्लेरिफिकेशन ना जाए जब तक बड़ी तेजी ना करें गिरेगा नहीं गिरेगा नहीं आया तो शाहिद ना गिर लिए अगर आ गया और कमोडिजी स्टांजेक्शन टेक्स भी बढ़ जाता है सीटी भी एसटी की तरह बढ़ता है तो फिर वह एमसेक्स के लिए खराब ख़बर होगी तो आपके लिए फिलाल खरीदने का कोई कारण नहीं होने में एक चीज़ और डाव डेल ओपर आगया दो सुबह बगा साभ उपन वह दम के जिएगत अचीजेशन वाले दो संधी के रहा हो आगाँ कर रहे थे थोड़ा साहदा नहीं कि जरूत है कोई फर्ख नहीं पर था एक दिन बात खरीद लिए कहा जाने वाला है मार्केट, एक दिन थोड़ी सावदानी रखें, वीकेंड वीकेंड है, क्लरिफिकेशन में पता चला कि किसी के लिए कुछ अच्छा खराब आ गया, ये लोग खराब ख़बरों में, एक और ख़बर सुन लो खराब, सुनी, बता बाता निकल रहे हैं, बीच में आया भी, एक शायद CTO गए थे, इन ही के गए थे, किसके गए थे, Zomato के, Zomato में तीन-चार एकजिट शुए थे, अच्छा, वहाँ होए थे, अब यहाँ होए थे, जमाने की कमशे में कुछ ने कुछ एकजिट चनराब, ये लोग नाय का अच्छा सर, Chief Commercial Operations Officer, Wholesale कारोबार का CEO, Fashion Unit का Chief Business Officer, ये गए हैं, ओवराल पांच एग्जेक्टिव ने रिजाइन के हैं, उसमें से ये तीन सीनियर रोल्स हैं, Chief Commercial Operations Officer, Wholesale Business के CEO, और Fashion Unit के CBO, Chief Business Officer, ये तीन बड़े हैं, वैसे ओवराल पांच एग्जेक्टिव की रिजिनिशन अए, वह उसमें बड़े हैं, वहुचे मांखें पांच एग्जेक्टिव निकलें, बड़ा एक्जिट्रे काया है, बड़ा एक्जिट था, रहा हैं एक बड़ा एक्जूड उप्स है, पांच अनेयर, पे बड़ा एक्जिट्रा में, वहटा है पांच आपकी सार्थ जिपांचू निवेशक तो पहले एग्जिट कर चुके हैं जिस तरह का चार्ट स्ट्रक्चर है बेहत कमजोर चार्ट है चार्ट पर कोई भी संकेत नहीं है कि इसमें इस तरों पर खरीदारी करनी चाहिए स्टॉक अगर एक सो पचपन के उपर निकलेगा एक बेस बन चुका होगा तब तक तब दोबारा इस पर राय बदलेंगे फिलहाल मुझे लगता है कि इसको पूरी तरह वाइड करना चाहिए यह नाइका अनजी खबरे हमारे बाजार में आरी है बट आक्शन यॉरोप आज दिखा रहा है अज सुभा हम बात कर रहे थे कि क्या कोई और यूएस बैंक खत्रे में आ सकता है बट यह तो यॉरोप का सबसे बड़ा बैंक जो रियाक्शन आ रहे है साले 10 पर से यॉरोप इसनी सारे है ना बैंक बड़े हैं देश छोटे है तो समझता नहीं कि कि किसके यहां क्या निकल सकता है अमेरिका में तो फिर भी क्या थोड़ी डेमोक्रसी स्ट्रोंग के पता जा जाता है कोई भी किसी के लिए कुछी भी लिख देता है बोल देता है तो समझ में आता है यूरोप में है लेकिन उस लेवल की नहीं, मतलब कि जहां पर आपको हर चीज पता चली जाए, यूरोप के बैंकों को लेकर हमेशा थोड़ा, आपको याद है, पिछली बार भी स्ट्रेस जो होगे थे, यूरोप के होगे थे, उससे में हमको लेख स्ट्रेस किसका कर रहे हैं इन बैंकों को कर रहे हैं कि इन्वेस्टर का कर रहे हैं, तो वैसा हाल था है, अभी वापस से वही सिचुशन, नो, दस-दस परसेंट, यूरोप का सबसे बड़ा बैंक, आप यह सोचो नहीं, आप ऐसा सोचो कि आपका ASBI या HDFC बैंक, नो या ICC बैंक 10% गटावा हो, तो पूरे यॉरोप का सबसे बड़ा बेंगे, पुनाल जी कुछ विशेश टीपनी करेंगे सर? वो तो सिदाजी हैं, बट लेके नहीं जाते हैं, अगर हम जाके वहाँ कुछ खर्चा करेंगे, तो यही आकरी रास्ता बच्चा है, इस विच रास्ते मुश्किल होते दिख रहे हैं, बाकी और कोई सुनें, सुनें, डाव फीचर को हमारी सुन रहे हैं, अब 200 पोंट देल ओपर आते हुँ दिख रहे हैं, दाव फीचर धडाम से गिर रहे हैं, गिर नहीं है, धडाम से गिर रहे हैं, और ऐसे में सुने जी कहरे हैं कि जल्दी से विगुल बजा दीजिए मेर लिए और जैविक तयार है अपने विगुल के लिए, तो पहले सुमित के सुपरि सुमी जी बताएं, अने जी गडबड लग रहा है मार्केट और स्टॉक्स, सेल विउ ही रडार पे आया है, स्टॉक का अभी भाव चल रहा है 149 फूचर के अंदर, 149, 148.90 पैसा, स्टॉक का नाम है PFC, ये स्टॉक के अंदर गिरावट है, स्टॉक पिछले 4-5 दिनों से गिरावट दिखा रहा है, और आज वापस से ओपनी लवल से सेलिंग प्रेशर देखने को बिल रहा है, तीम दिन पहले के लोग ब्रेक कर रहा है, स्टॉक के अंदर यहां से 5-8 रुपे का फॉल, जल्दी ही देखने को मिल सकता है, 151, 152 ये स्टॉक का ओपर में रिजिट 152 के स्टॉक ने सहाथ PFC में आज सरकारी कमश्यों के पीछे पड़े हैं, सुमिजी गुस्ता है, जिस तरसे STT बढ़ाया गया, अब सरकार का तो कुछ कर नहीं सकते है, सरकारी कमश्यों पर ही चार्ट पर गुस्ता निकाल रहा है, सुमिजी ऐसा हमारे विश्वस सुत्र इस पर सिद्दार जी भी विशेश्टी पड़ी करना चाहता है, जी सिद्दार जी, सुमिजी बिजली कटवा के रहेंगे, सुमिजी को भविश्य अंधकार में दिख रहा है, जो भी पावर स्टॉक से उनका, उनमें कहीं कोई दूर दूर तक उजाला नजर नहीं आ रहा, इन TPC के बाद PFC बेचने के राए, आई एक सिकनी, 545 पर आपने सेल कॉल दिया है, बैंक निफ्टी पर, 385 का लो है, तो 375 का पहला टार्गेट अब आ गया, अब आप सिफ एक काम करें, चाहें तो 25 परसें और पोजिशन काट लें, और दूसरा ये कि आप अपनी कोस्ट पर इस्टोप्लोस को ले आए, ताकि मुनाफिय का सोधा आपका लुक्सान में जाए, बैस इतना सा छोटा सा काम करें, कि प्रॉफिट का ट्रेड है, युकि दिखिए, डाव फिचर आपको सपोर्ट तो कर रहे है, सवा 200-200 नीचे है, बचे वे 10-15 मिट में कोई खास रीक जाए, बढ़ाएं सर, अधी, युकि ख्रीदना है 39,400 के स्ट्राइक का पुट्चुन, जो अभी ट्रेड कर रहे है, 338 पर, 338 पर ट्रेड कर रहे है, 39,400 के स्ट्राइक का पुट्चुन, इसको खरीद एनिल जी यहाँ पे जो stop loss होना चाही है, वो stop loss आ रहा है 178, ये लिवे लेज पर and 338 पर खरीदना है and targets अने जी जी उपर में निकल करा रहे है the first target comes to 515 पांसो पंद्रा and दूसरा target अने जी आ रहा है 626 so 515, 626 ये दो targets के लिए आप 39,400 के strike का bank nifty का आपको टॉप्शन खरीदे अने जी डेफिनितनी यहापे एक confirmation में चुका है अपके एक further downtrend आपको यहापे देखने मिल तरकता है until unless अपर के तरफ अपर 39,000, 840,000 को अपर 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 अपरेवले ट्रेड नहीं करता तो यह है आपके लिए 49,400 अनल जी सोच विचार मिल रहे हैं आम तोर पर ऐसा कमी होता कि मैं पहले दूर जय बाद में दे क्योंकि मैं कोशी करता हूँ जिस को देना है पहले जरूती ना पड़े आज थोड़ा जय देरी सा है अने जी आम का भी सीजन आ चुका है अने जी यह है आम आदमी जिन्हें आम बहुत पसंद है बिलकुल जय और जय के लिए बढ़िया ओर्गेनिक पेस्टिसाइड्स फ्री आम की अरस्ता की जाए अने वाह बिलकुल थोड़ा इदर भी मैं चुक खत्म करते है अभी यहां से शो कफर करें置 जाते हैं में curry आज मैं प्रण लेता हूं कुनाल जी का ए मार्ट कुनाल जी कि है कुनाल जी काइर अब कुनाल Maaf की जग़े आप से माववी चाहता हूं आपने दो दिन पहले कर Adams कि मुझे lijजू लेना बागी सब भी दि जो भी फल मिलेंगे, वो फल सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के सेवन के लिए, जाए वो दीप करें, जाए हमारे जाए ठकर करें, बागे आप सिब लोग करें, मैं जोब इस दन, मैं कब से सोचा था क्या लूँ, क्या लूँ, what an idea सर जी, जी सिदार जी, अनिल जी, जे को आफर मस्ती के पाइचल, वर्चू अलाम करना पड़ेगा, वाँ, बिलकुल, बिलकुल, तो चलिए, यह है, 30-20 की स्राटिजी, अनिली की तरफ से, सिचुएशन तो खराब ही सर, 200 पॉंट नीचे, डाव फ्यूचर नीचे, नाजरेक फूचर पचास पॉंट नीचे, यॉरप में डेड़ दो परसंट अल्मोस गिरावट है, यूबियस, डॉइश बैंक, क्रेडिट सुईस, इस सारे फिसल रहे है, पता नहीं, आज यूएस के बैंक्स में क्या होगा, यॉरप के बैंक्स ने तो अल्री डर लगा दिये, क्या करके जाना है, सर? नहीं, लेना तो ही नहीं थी, बहुत क्लियर, आज तो एकदम, दो बज़े से, डेड़ बज़े से, मूर्व क्लियर है कि अपने कुछ नहीं खरीबना है, और आज खरेंगे, बहले ही, 200 पोईंट उपर लेना पड़े है संववार को, लेकि नहीं लेना आज तो, क्लियर है, और 16-950, नो डाउट आकरी मिंटो में है, तो हो सकता है, आपकी क्लोजिंग, 16-950 के आज सपास है, आपको लग सकता है, हम तोड़ रहे नहीं, तोड़ रहे लेवल, एक दिन और बेट करना चाहिए, लेकि मेरा यह मानन है, डिसिप्लिन के तोर पर लोंग पोजिशन बना सकते हैं, अब क्या लेंगे, आधकल क्या मार्केट का भरोसा नहीं, सुबह डाउट खुले कैसा उपर क्या हो जाए दो पर में, फिर डाउट फीचर क्या है, तो वोलिटिलिटी बहुत ज़्यादा है, और उसमें खराब ख़परों की गुंजश ज़्यादा है, अच् जिसको यह कॉंफिड़ेंगे, सौंवार को तो हमें यह भाव दिखे गई नहीं, उनके लिए ठीक है, अपने तो लेना ही बहुत क्लियर है, और दिनको एक दिन और इंतजार करना है कि अमनी लॉंग पोजिशन कम करना है नहीं करना है, अपनी हेजिंग रखे और बैंक नि यह भी अपडेट हमें लेना है, आए थिंक आशीश भी हमार साथ आ चुके हैं, बैंसे बन फिट अब देने के लिए आए लेते हैं अपडेट तीन सोक्स हैं आशीश, क्या बदाब होंगे? पांचु तीन है, इनमें से सिर्फ दो ही रह जाएंगे आपके पास, क्यों बैयो को निकलने के लिए हो गया है तयार, फिलाला अब देखे, साड़े अठतर परसंट है मार्केट वाइट पोजिशन लिमिट, यानी 80% से नीच बने रहेंगे, एंट्री के लिए फिलाल कोई बीश रहसा निए है, जिसकी मार्केटवी पोजिशन लिमिट 95% के ऊपर हो, तो पक्का होगया कि भायोकॉन भार आएगा, बाकी कि दू बने रहेंगे। बाङोकॉन बाद कि दू क科ई गया है, और एंट किसी और एंट्री क पिए पूर पिएट सामे लगिए रहा है थोड़ा सा कोई बात मिए आप समय लेजिए हैं एक तेखिनिचल चार्ट थो डिस्ट्रॉ। अबस्टविए मिए लिस्ट थूड़ा चाहिए अगर दिस्ट्रॉ। वह लेवल भी तोड़ा हुआ है, ओवर सोल्ड है, पुल बैक आता है को रैली आती है, तो रैली पर निकलना चाहिए, किसी तरह की बॉटम फिशिंग बिलकुल अवाइड करनी चाहिए, यह है आपके लिए बायो कॉन, ओके, चलिए, क्लोजिं के तरफ फिर बढ़ते है, एक में भी एक रिवर्सल आपने बनते हो देखा है, HDFC लाइफ भी फिसला है, पूरे हफते काफी अक्टिव था, end of trade आके आते, यह काउंटर भी आपको फिसलते हुए, दिख रहा है, वैसे हफते की शुरुवात अच्छी हुई थी, बट कोई रिलीफ नहीं आए, इंशॉरं मोटरस में भी कट दिखा है, Reliance Industries एक परसें नीचे बंद हो रहा है, सुभा IT से अच्छा सहारा आ रहा था, HCL Tech, Infi, Wipro, Tech Mahindra ऊपर थे, बट टोवर्ड्स एंड आफ टेट इन्हों ने भी अपना कोर्स रिवर्स कर दिया है, ONGC में भी आज 7% की गिरावट है, L&T भी को टक Mahindra Bank, Tech Mahindra, Infosys, Supply, TCS में हुई है, बट उन लेवल्स पर ने जो सुभा दिख रहे थे, HUL, ITC अभी भी थोड़ा positive close हो रहे है, HDFC Bank, surprisingly ये आपको flat close होते वे दिख रहा है, हाला कि through the day यहाँ पर भी काफी उतार चड़ाव था, हलकी फुलकी move आपने चुनिंदा गज बैंक्स में देखी, बट अधरवाइस, छोटे मजोले बैंक्स देखिए, बंधन बैंक 5% का कट इस काउंटर ने दिखाया, RBL बैंक इस पर आपको बड़ा कट आते दिखाया, PNB, Bank of Broda, यहाँ पर भी बड़ी गिरावट आपको ट्रेड में दिखी है, expiry accident जिसके ब इसमें आपने वीकनेस देखिए, पीरमल एंटरप्राइस भी उसमें जोड दीजिए, हिंदुसान कॉपर 3% नीचे, हाला कि इंटरनाशनली कॉपर के प्राइस पिछले दो दिनों में ऊपर जा रहे हैं, इस हफते तो 5% उपर थे प्राइस, NMDC में आपने कट देखा है, PV वियार कमजोर रहा, इसके साथ ही डेल्टा कॉप, इसमें भी वीकनेस देखिए, एवानेटी 5 के लेवल के नीचे गया है, इंटर ग्लोब, एविएशन, जी एन एफसी, सन टीवी, टॉरेंट पावर, सिटी उनियन बैंक और MCX, इस पर भी रखेगा नजर अगर CTT में कु एक आउटलायर था, IT स्पेस में, औरिकल फिनांस में भी हलके फुल किया, आपने खड़दारी बनते हुई देखी है, कैश मार्किट की तरफ आईए, और यहां पर भी कई सारे स्टॉक्स है, जो आपके डेडार पर थे, UTI, AMC, आफकोस यहां पर आपने कमजोरी देखी थ दिखे, कुछ स्टॉक्स वहाँ पर, BSC, CDSL, इन्हें भी अपने रेडार पर रहे हैं, बाजार का मूड बहुल अगर खराब होता है तो इन पर भी इंपक्ट आता है, और इसके अलाबा, मूव थोड़ी पॉजिटिव, एक एंपस अक्टिव है, बड़ी ब्लॉक्डील हु नुकसात हो खोरा है, आज जो क्लोजिंग हो दिखनी है निफ्टी की, बाजब नाजब धार बंद ने का एक्षिन बता दो, जब तक की फाइनल क्लोजिंग आपके सामने आए, सरसो उत्पादन बादनों को लेकर मेगा प्लान हो चुका है तयार दो साल में उत्पादन दो सो लाख टन तक पहुचाने का लक्ष है जो अभी 115 लाख टन है दो सो लाख टन का आकरा कैसे पहुचेगा कैसे हासिल करेंगे और इतना उत्पादन बढ़ गया तो भाव कैसे टिकेंगे और किसानों को भाव अच्छा कैसे मिलेगा यह सारी समझ से हैं सरसूं का प्लान अच्छा उत्पादन अच्छे दाम इन दोनों के बीच का तालमेल और समंजस से बिठाने की कोशिश होगी शाम साड़े चार बज़े हमारे कमोडिटी स्पेशल में जी बिद्निस मना रहा है वेल्थ क्रेशन वीक और इस मौके पर हम आज बात करेंगे कि सोने से गोल्ड से निवेश के मंतर कैसे सीखने चाहिए और क्या गोल्ड अभी भी निवेश में बरोसे मन साथी है देखिए हमारा खाश शो सोने से सीख शाम पांच बचकर 26 मिनिट पर विशेशों मिसमर करीगा देश बर में करीब 30 लाग से ज़्यादा हैं टीबी के मरीज इलाज की तमाम सुईदाओं के बावजुद हर साल करीब साड़े चार लाख लोग की इससे म्रत्य हो जाती है और आज हम आपको यह आंक डे इसलिए बताने कि वर्ल्ड टीबी डे है आज और दुनिया में एक चोथाई टीबी के मरीज भारत में हैं सरकार ने 2025 तक देश को टीबी से मुक्त करने का रख्या है लक्षे मगर इलाज को लेकर लापरवाई सामयाजिक बहिशकार का डर इस लक्ष को हासिल करने में मुश्किल पेदा कर रहा है आज हम बात करेंग टीवी से मुक्ती की युक्ती यह हमारा आज का विशेश कारिकरम दॉक्टर वेंदर दिवान होंगे डाइरेक्टर नेशनल इंस्टिटूट ऑफ ट्यूवर क्लोसिस एंड रेसिपरिटी डीजीज मुश्किल नाम है जो मैंने आसानी से पढ़ा है आपके लिए एनाई टी से कम होंगे शामेल यह शाम की आज की छे बजी की पेशकर्श डेट मुचल फंड में लंबे समय से टेक्स के नियमें में बदलाव का असर कौन-कौन से मुचल फंड पर रहेगा कौन सी स्कीन रसी है जहां 35% से कम एक्विटी ऐलोकेशन और ऐसी स्कीम में आपको क्या करना यह साथ ही क्यों FD से बहतर रिटन अभी भी डेट फंड में मिल सकता है और कैसे बताएंगे आपको शाम साड़े 6 बजे मनी गुर में डेट में डेटे रहो और यह बताएंगे आपको निदरंजन अवस्ति साब सीनियर वीपी इडलवाईज मीचल फंड के और बताएंगे साल 2023 नोकरी पेशा लोगों के लिए अच्छा नहीं रहा है अब तक खास तर आईटी सेक्टर में तीन मेनों में कई नोक्रिया जा चुकी है डेर लाग से जादा पिछले अफते मेटा अमेजन के बाद आईटी कम ही एक्सिंचर ने भी बड़े पेमाने पर चटनी का किया ह जाएगा सवाल है कि चटनी के मादल कब चटेंगे और क्या आईटी के साथ दूसरे सेक्टर पर भी है खत्रा इस पर होगी इंडिया 33 ने में विस्तार से बाचीत आईटी में नोकरी आई गई बस यह हाल है हायर एंड फायर ओके यह साब कुछ है और आज रात डेट फंड पर डंडा हमारा विशेश शो रात नो बस कर 26 मिट पर मिस मत किजिएगा यह शो जो हमने बाज़ार के दिगर जो के साथ किया तो डेट मार्केट में जो बदला हुए उस पर पूरा का पूरा विश्टेशन आपके लिए वहां पर मिलेगा आओ वेल्थ बनाएं यह शो जो आपके लिए विशेश शो हमारा ओके विदा लेने का वक्त है और विदा लेने से पहले बता दें 16,945 से 16,950 का जो लेवल दिया तो उसी के पास जगए ऐसे बंदा होता ना कन्फूजन रखता लाइफ में क्या करें थोड़ा डंग डंग से उपर निचे बंद हो जाए त विदा लेने का वक्त है कुनाल जी राकेश जी है बनाई इस वीकेंड सुमी जी तो अब इसे वीकेंड के मूर में आ चुके हैं धन्यवाद हमारे जै ठकर साब का और सिद्दार जी का और साथ ही साथ वागल साब के भी बहुत बहुत शुक्रिया आज क्लोजिंग शो में ह साथ देने के लिए सुमवार को और अच्छा अगले हफते एक और चीज दी चुट्टी ट्रंकेट वीक है एक दिन चुट्टी भी होगी गुरुवार कोई शायद में है तो एकस्पारी एक दिन पहले गए जी बनसल जी करना है तो यह नहीं कि खुद बचना है दूसरों को भी अजुकेट करना होता है तो शामवाला शो मस्ता है सब करें सब देखिएगा उस यो को बिलकुल ठीक बात है बहुत इंपोर्टेंट है और यह शो मिसमत कीजिएगा बंसल जी भी आपको यही बात राय दे रहा है बिलकुल जरूरी है और दो-दो ट्रंकेटेट वीक की अधिर गोशिन एक ख़बर गर जाता है अधूरी है अधूरी है और विलकुल ख़बर अधूरी है और अधूरी भी कितनी दो-टी अधूरी आई पूरी आप तो ऐसे बोलो तीन में से दो वीक तो बोले है और पोजिटिव दो-टी आई ख़बर हमने सही बताई है वा तो छुट्टी प्लान चाने जी ए अधूरी इतने टुंकेटेड वीक आ रहे हैं फिर दो चुट्टी प्लान करने जी अधूरी आप तो देखो ही मत्य दर अभी मत्यूरी दो-तीन मेनी की चुट्टी से आये है आई स्वारी दो-ती सब्थे की चुट्टी से ओके चलिए आप सभी को बहुत-बहुत बहुत ब